भारतीय मूल की अमेरिकन सुनीता विलियम आजकल चर्चाओं में हैं। सुनीता विलियम के पिता गुजराती और माता स्लोवेनिया से हैं। सुनीता लिन पांड्या विलियम्स का जन्म 19 सितंबर 1965 को अमेरिका के ओहियो राज्य में यूक्लिड सिटी क्लीवलैंड में हुआ था। मैसाचुसेट्स से हाई स्कूल पास करने के बाद उन्नीस सौ सत्तासी में उन्होंने संयुक्त राष्ट्र की नौसैनिक अकादमी से फिजिकल साइंस में बी एस की परीक्षा उत्तीर्ण की। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने फ्लोरिडा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में एम एस की पोस्ट ग्रेजुएट उपाधि हासिल की। सुनीता के पिता डॉक्टर दीपक एन पांड्या एक जाने-माने तंत्रिका विज्ञानी हैं। सुनीता विलियम्स की मां बॉनी जालोकर पांड्या स्लोवेनिया से हैं। उनका एक बड़ा भाई जय थॉमस पांड्या और एक बड़ी बहन डायना एन पांड्या है। जब वे एक वर्ष से भी कम की थी तभी पिता उन्नीस सौ अट्ठावन में अहमदाबाद से अमेरिका के बोस्टन में आकर बस गए थे। जून उन्नीस सौ अट्ठानवे में उनका अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा में चयन हुआ और प्रशिक्षण शुरू हुआ। सुनीता भारतीय मूल की दूसरी महिला हैं जो अमेरिका के अंतरिक्ष मिशन पर गईं। सुनीता विलियम्स ने सितंबर से अक्टूबर के बीच 2007 में भारत का दौरा भी किया। जून उन्नीस सौ अट्ठानवे से नासा से जुड़ी सुनीता ने अभी तक कुल 30 अलग-अलग अंतरिक्ष यानों में 2770 उड़ानें भरी हैं। साथ ही Sunita society of experimental test pilots, society of flight test engineers और अमेरिकी हेलीकॉप्टर एसोसिएशन जैसी संस्थाओं से भी जुड़ी हुई हैं। उनका विवाह माइकल जे विलियम्स से हुआ। वे सुनीता पंड्या के सहपाठी रह चुके हैं। वे नौसेना पोत चालक, हेलीकॉप्टर पायलट, परीक्षण पायलट, पेशेवर नौसैनिक, गोताखोर, तैराक, धर्मार्थ धन जुटाने वाली, पशुप्रेमी, मैराथन धावक और अब अंतरिक्ष यात्री एवं विश्व कीर्तिमान धारक हैं। उन्होंने एक साधारण व्यक्तित्व से ऊपर उठकर अपनी असाधारण संभाव्यता को पहचाना और कड़ी मेहनत तथा आत्मविश्वास के बल पर उसका भरपूर उपयोग किया। सन 2008 में भारत सरकार द्वारा विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया था। इसके अलावा उन्हें navy commendation medal, navy and marine corps achievement medal, humanitarian service medal जैसे कई सम्मानों से सम्मानित किया जा चुका है।
NASA वेबसाइट पर सुनीता विलियम्स के अनुभव इस प्रकार से प्रदर्शित है। सुनीता, सुनी एल विलियम्स को उन्नीस सौ अट्ठानवे में नासा द्वारा अंतरिक्ष यात्री के रूप में चुना गया था और वह दो अंतरिक्ष मिशनों, अभियान चौदह बटा पंद्रह और बत्तीस बटा तैंतीस की अनुभवी हैं। वह वर्तमान में बोइंग के स्टारलाइनर अंतरिक्ष यान पर चालक दल उड़ान परीक्षण मिशन की पायलट के रूप में सेवा कर रही हैं। उस वाहन के लिए पहली चालक दल वाली उड़ान और अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर उनका तीसरा मिशन है। On special purpose dexterous manipulator पर रोबोटिक्स शाखा में काम किया। इसके बाद उन्होंने अभियान 32 के लिए फ्लाइट इंजीनियर और अभियान 33 के लिए अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन कमांडर के रूप में एक लंबी अवधि के मिशन का समर्थन किया। विलियम्स ने अपने दो मिशनों के दौरान अंतरिक्ष में कुल 322 दिन बिताए हैं। 50 घंटे और 40 मिनट के साथ वह एक महिला अंतरिक्ष यात्री द्वारा कुल संचयी स्पेसवॉक समय की सूची में दूसरे स्थान पर हैं। वह वर्तमान में बोइंग के स्टारलाइनर अंतरिक्ष यान पर क्रू फ्लाइट टेस्ट मिशन के पायलट के रूप में सेवा कर रही हैं। उस वाहन के लिए पहली चालक दल की उड़ान और अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर उनका तीसरा मिशन। इंजीनियर सर्गेई रेविन ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर उनका स्वागत किया। विलियम्स ने परिक्रमा करने वाली प्रयोगशाला में अनुसंधान और अन्वेषण में चार महीने बिताए। अंतरिक्ष में 127 दिन बिताने के बाद वह 18 नवंबर 2012 को कजाकिस्तान में उतरी। 50 घंटे और 40 मिनट के साथ विलियम्स ने एक बार फिर एक महिला अंतरिक्ष यात्री द्वारा कुल संचयी अंतरिक्षवॉक समय का रिकॉर्ड अपने नाम किया। इसके बाद से पैगी व्हिटसन ने 10 अंतरिक्षवॉक के साथ इसे पीछे छोड़ दिया है। विलियम्स ने अंतरिक्ष में कुल 322 दिन बिताए हैं।